इसराइल और हमास के बीच 11 दिन भी जंग जारी है ये योध कब शांत होगा इस बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता अब इस बीच बड़ी खबर आ रही है कि अमेरिकी राष्ट्रपती जो बाइडन 18 अक्टूबर को इसराइल जाएंगे और इसराइली पी-म बेंजमिन निद्नाहू से मुलाकात करेंगे अबस्ट बड़ी पीच बेंजमिन जिसन बड़ाव उड़ी प्रशव की बड़ाइड में इसराइल प्र है प्रशड़ी बड़ी प्र्य में है क्या उनिया है बお願い इस्रेदार के found reference first ब्रेसिनि व्रेसिता इस ए Cart質 अलिरिशे तसी इस्राइब इसरे मिच ज brass हैं और अंधित्व इस करेप इस्रेट शरDoes son liraven excellent benefits स्वार में बार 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 प्रगव मरीर्焦्र I वा Truck Rig ई में ऑलि इद देा एंधित बदा दें कि इस जंग के बीच अमेरिकी राष्टेपती बाइडन काई बार इस्राइली पीम बेंजा में नितने आहों से फोन पर बात कर हालातों का जादा ले चुके हैं ऐसे में अब उनका ये दौरा कई तरह से माईने रखता है झाल झुके ले झाल